नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ई एम कार्स पे हमारे चैनल पे, जहां पे कि आपको मिलती है गाड़ियों के बारे में सारी जानकारी, उनके रिव्यूज़, उनका फीडबैक और जिससे आपको मदद मिलती है अपने लिए एक बेटर व्हीकल को प्लान करने में। तो मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि क्यों naturally aspirated engine बेटर है, या फिर ये कह सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद में आप लोग जज कर पाएंगे कि आपको एक naturally aspirated engine लेना चाहिए या एक turbocharged इंजन लेना चाहिए। मैंने बहुत सारे फैक्ट्स को कंपेयर करके, स्टडी करके, एक्सपीरियंसेस को रिव्यू करके, सारी चीज़ों को कोलेट करके इस वीडियो के अंदर डाला है और पूरी कोशिश की है कि मैं आप, मैं आप लोगों को समझा पाऊँ कि कौन से इंजन के क्या बेनिफिट्स हैं और कौन से इंजन के क्या ड्रॉबैक्स हैं और दोनों के अपने अपने फ़ायदे और नुकसान मैं आपको बता पाऊँ। वीडियो को अगर आपको समझना है और अगर आपको जानना है कि किस में क्या बेटर है और किस में क्या नुकसान है, तो उसके लिए वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि मैंने दो से ढाई घंटा स्टडी करके पूरा अच्छे से काफी जगह फीडबैक वगैरह लेके उसके बाद ये वीडियो बनाई है। तो एक दो मिनट की वीडियो देख के आपको समझ में नहीं आएगा और वीडियो देखने के बाद में आपको खुद बैठ के ये डिसाइड करना होगा कि आपके लिए कौन सा इंजन बेटर है। आप अपने चेक पॉइंट्स लेके उसमें फिर डिसाइड कर पाओगे कि क्या आपको चाहिए और क्या आपके लिए बेहतर रहेगा। तो शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहली बात ये बता दूं मैं तो दोस्तों, इस वीडियो में हमारा पर्पस रहेगा आपके लिए naturally aspirated और turbocharged इंजन का कंफ्यूजन रिमूव करना, आपको ये समझाना कि किसकी इंजन लाइफ बेटर होती है और आपको इस बात में मदद करना और आपके लिए एक इजी कंपैरिजन आपके सामने पेश करना, जिससे कि आप ये डिसाइड कर पाओ कि कौन सा इंजन आपके लिए बेटर है और कौन सा इंजन के साथ आपको जाना चाहिए। तो वीडियो में सबसे पहले पॉइंट की शुरुआत करते हैं, एक turbocharged इंजन होता क्या है। मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ से ना आपको कोई फ़र्क पड़ता है ना उससे कोई डिसीजन होने वाला है, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटी में जाऊंगा तो वीडियो बोरिंग हो जाएगी और आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। मैं मोटा मोटा आपको ये समझाता हूँ। turbocharged इंजन के अंदर जब इंजन एक नेचुरल एयर को कंप्रेस करता है तो उसके साथ साथ कुछ एग्जॉस्ट गैसेस को भी वो प्रोड्यूस करता है। Turbocharged engine with the help of a turbo और टर्बाइन उन एग्जॉस्ट गैसेस का भी यूज करके कंबशन चैम्बर के अंदर भेजता है और उससे वो एक्स्ट्रा कंबशन होने से वो एक्स्ट्रा पावर जनरेट करता है, जिससे इंजन को एक एक्स्ट्रा पुल मिलता है। यहीं पे अगर हम naturally aspirated engine की बात करें तो naturally aspirated engine जो एयर का इंटेक और आउटटेक करता है वो नेचुरल एयर का इंटेक करता है और उन एग्जॉस्ट गैसेस को वो आउटफ्लो में बाहर निकाल देता है, यानी कि जो उसकी नेचुरल कैपेसिटी होती है वो उस हिसाब से पावर जनरेट करता है और आपको प्रोवाइड करता है। ये एक सिंपल सा डिफरेंस इसमें समझ लीजिए, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि भाई naturally aspirated engine और टर्बो इंजन के बीच में मोटा मोटा ऊपरी तौर पर लेमैन लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है। अब बात कर लेते हैं turbocharged इंजन और naturally aspirated engine के साइज के बारे में। turbocharged इंजन एक छोटा इंजन होता है क्योंकि उसमें इंजन की नेचुरल कैपेसिटी के हिसाब से वो काम नहीं करता है, तो एक छोटे सी सी का एक छोटा इंजन भी ज्यादा ज्यादा पावर प्रोड्यूस कर सकता है। जैसे कि हमें आजकल देखने को मिलता है कि एक लीटर के इंजन आजकल चल रहे हैं सब सी कॉम्पैक्ट एस यू वीज में और वन पॉइंट टू लीटर के पेट्रोल इंजन चल रहे हैं।
जिसमें कि टर्बो चार्जर्स लगे हुए हैं जो ज़्यादा पावर को प्रोड्यूस करते हैं और ज़्यादा कैपेसिटी की उनको ज़रूरत नहीं होती है। यहीं पे ऑन the contrary कुछ इंजन्स ऐसे हैं जो naturally aspirated हैं, जैसे BREZZA का one point five K series petrol engine जो एक naturally aspirated engine है और जो कोई एक्स्ट्रा पावर को प्रोड्यूस नहीं करता है। अब बात कर लेते हैं क्या एक turbocharged इंजन की माइलेज एक naturally aspirated engine की माइलेज से ज़्यादा होती है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक मिथ है, एक मिसकंसेप्शन है कि उसकी माइलेज ज़्यादा होती है, उसकी माइलेज कम होती है। माइलेज सबसे ज़्यादा डिपेंड करती है आपके ड्राइविंग स्किल्स पे, आपकी ड्राइविंग कंडीशन पे, और एक turbocharged इंजन का और एक naturally aspirated engine का माइलेज में बहुत ज़्यादा कोई ऐसा नोटिसेबल डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जो मैंने देखा, जो मैंने फीडबैक लिया और जो मैंने रिव्यूज़ लिए और जो मैंने जानकारी प्राप्त की, उस हिसाब से एक turbocharged इंजन की माइलेज भी पेट्रोल में अगर देखा जाए वन पॉइंट टू लीटर या वन लीटर तो थर्टीन टू सिक्सटीन या ज़्यादा से ज़्यादा कहा जाए सेवनटीन तक का एवरेज, जो मैंने अब तक एक एक मोटा मोटा एक जो अगर मैं दस जनों से मैंने पूछा तो एक जो निचोड़ निकाला जाए उस बात का, तो मुझे ये देखने को मिला कि इतना लगभग उसका एवरेज रहता है। और इतना ही मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है अपनी खुद अपनी BREZZA पे भी और यूजुअली और रिव्यूज़ पे भी कि इतना ही माइलेज जो है एक naturally aspirated कार देती है। इसके बाद बारी आ जाती है लाइफ की। तो बड़ी सीधी सी बात है, turbocharged इंजन को ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, उसके अंदर कंबशन ज़्यादा होता है, तो उसकी लाइफ, क्योंकि वो इंजन जल्दी घिसेगा, उसकी लाइफ बट ऑफ कोर्स कम होती है as compare to a naturally aspirated engine. इसी के साथ साथ अब ये भी पता चल जाता है कि जब मेंटेनेंस की हम बात करते हैं तो हो सकता है कि आपको कुछ साल बाद या फिर एक पर्टिकुलर टाइम के बाद भले ही आपका रखरखाव गाड़ी का बहुत अच्छा हो, लेकिन आपको एक turbocharged इंजन की ओवरऑलिंग या फिर कुछ उसमें मेंटेनेंस रिक्वायर्ड हो। लेकिन अगर आप naturally aspirated engine की बात करेंगे तो उसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि वो जितनी पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो अपनी नेचुरल कैपेसिटी के हिसाब से जितनी वो एयर इनटेक कर रहा है उस हिसाब से जो पावर प्रोड्यूस हो रही है वो आपको डिलीवर कर रहा है, तो उसमें ऑफ कोर्स मेंटेनेंस आपकी कम रहेगी as compare to a turbocharged engine. फिर बात कर लेते हैं एक turbocharged इंजन जो पावर प्रोड्यूस करता है उसमें एक लैग आता है। लैग क्यों आता है? क्योंकि जो एग्जॉस्ट गैसेज हैं उनको बनने में भी थोड़ा टाइम लगता है और वो एक सर्टेन आर पी एम पे ही बनती हैं। जब एक सर्टेन आर पी एम आप अपनी गाड़ी के ड्राइविंग उसमें अचीव करते हो तो वहाँ पे वो एग्जॉस्ट गैसेस बनती हैं, उनका फॉर्मुलेशन होता है और उन एग्जॉस्ट गैसेस को फर्दर वो टर्बाइन रोटेट करके जब कंबशन चैम्बर में पास करती है और वो बर्न होती हैं तो आपको एक स्पूल ऑफ पावर या एक पुश ऑफ पावर मिलता है। तो turbocharged इंजन का मतलब ये नहीं होता कि आपको फ्रॉम बिगिनिंग जब आप उसको गाड़ी को पिकअप करते हो तब से आपको पावर मिलता है, आपको पावर मिलता है आफ्टर अ सर्टेन आर पी एम। यहीं ऑन the contrary अगर हम naturally aspirated engine की बात करें तो आपको पावर लीनियर रहती है, from the pickup from the start आपको पावर की डिलीवरी मिलती है और वो लीनियर रहती है थ्रू आउट the cycle.
उसके बाद बात कर लेते हैं, मैं एक अपना एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करता हूँ। मेरे पास Grand i ten car, diesel car, one point one litre उसका इंजन था, C R D I engine. उसमें क्या हुआ, एक बार मैंने गाड़ी को बहुत तेज़ पुश किया तो सडनली उसके बाद में मुझे गाड़ी में एकदम लैक ऑफ पावर फील, मतलब उसके बाद गाड़ी बहुत रुक रुक के चलने लग गई। तो मैं सर्विस सेंटर पे लेके गया। सर्विस सेंटर पे जाने के बाद में मुझे ये पता चला कि उसका जो टर्बो का जो वायर है वो डिस्कनेक्ट हो गया। ऐसी प्रॉब्लम्स भी टर्बो इंजन के साथ में आ जाती हैं, कॉमन है और ये आपको फेस करना पड़ सकता है। मतलब कि अगर उसके अंदर कोई कैपेसिटी, जैसे एक लीटर का इंजन है, कैपेसिटी उसकी एक लीटर की ही है, एक हज़ार सी सी की ही कैपेसिटी है। अगर कोई टर्बो में प्रॉब्लम आती है तो फिर आपको उसकी नेचुरल कैपेसिटी बहुत ही कम लग सकती है। फिर बात कर लेते हैं वर्डिक्ट। तो मेरा ये मानना है कि इसमें अगर हम एक पर्टिकुलर रिजल्ट निकालें कि कौन सा इंजन आपके लिए बेटर है, तो उसमें मैं ये कहूँगा आपको, जिन लोगों को गाड़ी शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए चाहिए या फिर जिनको ये चाहिए कि वो तीन चार साल, पाँच साल, दस साल गाड़ी चला के उसको बेचना चाहेंगे, उनके लिए टर्बो चार्जर इंजन अच्छा हो सकता है। या फिर जिनको बहुत ही अल्ट्रा स्पोर्टी राइड चाहिए, जिनको ज़्यादा पिकअप चाहिए, ये सब चीज़ें चाहिए, उनके लिए turbocharged इंजन अच्छा हो सकता है, उनके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकती है। लेकिन अगर अगर हम बात करें कि naturally aspirated engine किन लोगों के लिए है, तो वो उन लोगों के लिए है जिनको एक सेटल्ड राइड चाहिए, एक रिलैक्स ड्राइव चाहिए, इंजन की लाइफ लॉन्गर चाहिए और पीस ऑफ माइंड चाहिए, जिसमें उनको ये मेंटेनेंस वाला इशू ना चाहिए हो और बहुत ज़्यादा एकदम से पिकअप वगैरह बहुत ज़्यादा तेज़ ना चाहिए हो, जिनको एक कंफर्टेबल, सेटल्ड और रिलैक्स ड्राइव चाहिए अपने इंजन से और उसकी मेंटेनेंस वगैरह में ज़्यादा पैसा खर्च ना करना चाहते हो और उसकी लॉन्गर लाइफ चाहते हो, उनके लिए एक naturally aspirated engine है। तो होपफुली मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने सारे पॉइंट्स को कवर किया होगा और आप लोगों को समझाया होगा अच्छे से कि क्या बेहतर रहेगा आपके लिए। बाकी डिसाइड आपको करना है और आप दोनों चीज़ों को लिख के अपने चेक पॉइंट्स बना के अपना पूरा स्टडी वगैरह करके फिर then you can decide कि which engine is better for you. तो दोस्तों इसी के साथ फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, कंपैरिजन अच्छा लगा हो, आपको हेल्प मिली हो चूज़ करने में, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye bye, take care guys, stay home stay safe. फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में ऐसी ही किसी जानकारी के साथ।